नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डारते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर मोगा में कॉंग्रिसी ब्लॉक प्रधान और मौजूदा नमबरदार के अग्यात लोगों ने गोली मारकर की हत्या गैंक्स्टर अर्श डला ने लिए जिम्मेदारी स्पेशल टास्क फोर्स फिरोस्पूर रेंच ने तीन नशा तसकरों को किया काबू तीन किलो पांच सो ग्राम हैरोईन एक इलेक्ट्रोनिक तराजू और एक कार की बरामत फगवाड़ा में देरात अग्यात व्यक्ति उन्हें गोली मारकर की एक व्यक्ति की हत्या पुलिस जांच में चुटी और अब भल चल विस्तार से गत साइं जिला मोगा में उस समय डर का महौल बन गया जब गाउं डाला के रहने वाले कॉंग्रिस ब्लॉक प्रधान और मौजूदा नमबरदार बलचिंदर सिंग बल्ली के घरा कर अग्यात लोगों ने उन्हें गोलियां मार दी जिसके बाद बलचिंदर सिंग बल्ली को मोगा के मेटी सिटी अस्पताल में घायल अवस्ता में भरती कर पाया गया जहां इलाज के दौरान उनकी मौथ है वही घटना के सूचना मलते ही मोगा के स्सपी जे अलन चेलियन, स्पीडी अजे राज सिंग और उच्छ फुलिस सतिकारी बल्ली के घर पहुंचे और जांच शुरूली तो वही बारदात की ये घटना सीसी टीवी कैमरे में कैथ हो गई है इस समंद में जांकारी देते हुए डियस पी धरमकोट वरिंदर सिंग ने बढ़ाया कि अग्यात लोगों द्वारा बल्ली पर गोलियां चलाई गी है लेकिन बाद में इस घटना से उस समय परदा उठ जब गैंस्टर अर्श डला ने अपनी फेस्बुक पर एक पोस्ट डालकर बलजंदर सिंग बल्ली के कतल कराने की जिम्मेदारी दी है तो वही पुलिस सीसी टीवी के अधार पर दोशियों की तलाश कर रही है और बलजंदर सिंग बल्ली का शव पोस्ट माटम के लिए मेडी सिटी अस्पताल में पहुंचे कॉंग्रिसी नेता परमपाल सिंग ने बताया कि बलजंदर सिंग बल्ली निहाल सिंग वाला शित्र के बलॉक प्रधान है उनके घर पर दो तीन अग्यात लोग कुछ साइन करवाने के बहाने आयो और उन पर गोलियां चला दिये जिस में बली डाडा पेंड दे नंबरदार है गया ते आज जे कुई पांजवाजी के शबी कमेंट दे दो नौजवान अनपशाते आया जड़े मोटर साइकल ते सिगे ते ऑंदया ने ये इना ते जड़े फायर की ते दो फायर एक इना दे फायर लगना जाखमी होया ते उद स्पेशल टास्क फोर्स फिरोस्पुर रेंच ने तीन लोगों को कब्बू करने में सफलता हसल की है इस संबंद में जानकरी देते हुए फिरोस्पुर रेंच के ए आई जी स्टी अफ भुपिंदर सिंग सिध्धू ने बताया कि नशों के खिलाफ बनाएगी टीम ने डिय निवासी चक पंजे थाना गुरुहर सहाई को एक किलो पांसो ग्राम हैरोईन एक इलेक्ट्रोनिक तराजू और एक कार सहित काबू किया है उनने बताया कि ग्रिफतार किये गे हरमेश सिंग ने पूछताच के दोरान बताया कि सुखविंदर सिंग और जगदीश और दीश निवासी गाउं फते हमाला ही ठाड थाना मंदोट ने उसे ये हैरोईन बेचने के लिए दी थी जिसके बाद हरमेश की निशान दही पर सुखविंदर सिंग को ग्रिफतार कर उसके कबजे से दो किलो हैरोईन और बरामत की गई उनने बताया कि फिलहाल सभी आरोपियों को माननी अदालत में पेश कर रिमांट पर लिया जाएगा ताकि इनसे आगे की पूछताच की जा सके जिसे और भी खुलासे हुने की संभावना है फिरोसपुर से हलचल के लिए मंजित सिंग की रिपोर्ट सदे माने उग सीम साब सदे टीजीप साब टीजीप साब टीजीप स्टीएफ श्रीकुल्दीट सेग ते इनस सारे दी हदायता ते जड़ी महिम लगातार चली आ रही है ट्राच दे कलाव ट्राक पैडलर्स दे कलाव उदेवेशन नो बदिया सफलता हासल मिलिया मेच सिंग पुत्तर महिंदर सिंग वासी मेका रहतार मुक्तियार सिंग पुत्तर वीर सिंग वासी ठाना गुरूर साइए इनना नो पिछले दिनी एक किलो पांसो ग्राम है रहन समेत इननों ते इनना दी गड़ी देवी चौन दे अनना लोग काभू कीता सीगा फगवारा में गत रातरी अग्यात व्यक्तियों द्वारा गोली मार कर व्यक्ति की हत्या कर दी गी इस संबंदी जानकरी देती हुए एसपी गुर्पित सिंग गिल ने बताया कि कल देरात उन्हें सूचना मिली थी कि मंसा देवी नगर में अग्यात व्यक्ति द्वारा गो बोड़ी आई थी जिसकी जांच करने पर पता चला है कि उसे दो गोलियां लगी हैं फगवारा से पंकर शर्मा की रिपोर्ट प्रहें मताब़त प्रहें पंकर दुपल की ब्रॉडड़ आया हुदे जरी मुडली अर्जामीनेशन देखे जरा है दो गोलियां से एक ठोले पेल्टे सी सब्चाइबास से उपर ले फासे एक चाथी जब्यबास की लादे जरी मतलब के वहां भाटेटेट हो है कि मेरेको लाया सब मैं और एसरी काएना मुशकल है मेरेको रॉड़ाया भॉड़ाया हुद ब्रॉड़ाट करता है कर दो तक जो साथी नौलेच आया है लिमनेरी जड़ी इंवेस्टिगेशन किती है दो जड़े बुलेट हिट होने पाएगे लिमनेरी जड़ी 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 आगी सानों डॉक्टर्स जड़ी रिपोर्ट है उस तो हएगी अमरी सर पुलिस कमिशनर नौ निहाल सिंग के दिशान निर्देशों पर लूट पार्ट करने वालों के खिलाफ कारवई करते हुए गत दिनों शूगर मिल में गूलियां चलाने वाले अरोपियों में से चार अरोपियों को काबू करने में सफलता हासिल की है इस सबंद में जानकारी देते हुए पुलिस सदिकारी निशान सिंग ने बताया कि खंड वाला छेरटा शूगर मिल के रहने वाले अमरीक सिंग को उसकी पतनी राच्रानी का फोन आया कि उसके भाई गुर्मुख सिंग और पडोसी अनिल कुमार और बिटू का ओटो को ले पडोसी अनिल कुमार के साथ उन्होंने मार पेट शुरू कर दी इस दोरान लोग इकठा होते देख हमलावर भाग गए और आधे घंटे बाद सादू सिंग और आठ दस ग्यात व्यक्ति हाथ में पिस्तॉल पकड़ कर मोटर सैकिल पर सवार होकर उसकी घर के बाहर आये और आते ही 5-6 हवाई फायर कर धमकिया देते हुए फरार हो गए जिसके बाद थाना चरटा की पुलिस ने 24 घंटों के अंदर 4 दोशियों को ग्रिफतार कर उनके पास से वारदात में इस्तेमाल किया गया हत्यार बरामत कर लिया है फिलहाल उनके दो और साथियों के बारे में पूछताच की जा रही है जिने जल्द ही काबू कर लिया जाएगा अमने सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट एक उत्म गुथा है उस्तो बाद क्रीब एक अधे कोने के इंठेवादे जड़ा हार प्लीसिंग सापू ही एदे नाल जेडे साथी सी सारे एरालके एनाने उना दे जाके कली देवेच फैरंगी ती जो वसी उसे विले ही कारवई कर देयां CCTV कैमरे बगारा देखके एना दी मतलब पैर नप्पी जेदे तैद चवी एंकाइंट आदे अंदर असी जड़ागे दोच्छी इस मकदमे ज़ लडीन दे रोहत कमार उर्फ नंदू पुत्तर बिलूराम वासी बटाला नेरुगेड हालकनू पुरकाले दूसरा गगंदीप सिंग उर्फ बोभी पुत्तर मं पुलिस कमिशनर नौन हाल सिंग के दिशा निर्देशों पर लूट पार्ट करने वाले लोगों के खिलाफ चलाईगी मुहिम के तहत थाना मुहकम पुरा की पुलिस ने नाकाबंदी के दोरान चार रोप्यों को काबू करने में बड़ी सफलता हासिल की है इस समझ में जानकरी देते हुए ADCP City 3 गुरिंदर बीर सिंग ने बताया कि पुलिस टीम ने गुरुतेंग बहादूर नगर में नाकाबंदी के दोरान चेकिंग की जा रही थी जुरान आरोपी हर्पित सिंग औरफ साहिव औरफ साबू निवासी मोहला खंडवाला चेरटा अमरिस सर हर्मन प्रीट सिंग औरफ हर्मन निवासी खंडवाला चेरटा जशन दीप सिंग औरफ अवी मोहला खंडवाला चेरटा अमरिस सर और आकाश दीप सिंग औरफ सतना सिंग निवासी खंड वाला चहरटा अम्रिस्तर को कबू किया गया जिनके पास से दो पिस्तोल बार हैं जिन्दा रोंद एक सो पैंतिस क्राम हैरोईन एक एक्टिवा और एक मोटर साइकल भी बरामत किया गया है उन्होंने बताया कि उकता रोपियों ने शूगर मिल चहरटा अमिस्तर से हल्चल के रिए सुनील खोसला की रिपोर्ट जिसी चार दोशी अरेस्ट कीते ने हर्मन प्री सेंग अकाश दीव एंड जशन दीव एनने जैज में जड़े एक पिस्टल है बती बोर्दा एक रवॉल्वर है ते नाल जिंदा कार्थूस में प्लस जड़ा लड जड़ां गोर लड़ाई हो ईनना यही वेपन यूज की, घनने ँड़ाय करके वेखे, और भॉल्वर है पबाद से ने वीथ परसों में हुझे होगा आप दा हम आप अले सी एक और तो यह पार हैय। को आपके यू एनन थे लेखे चार ने शिंगी आतो फक्या थे पंजाबी फिल्म मस्ताने को जहां पूरी दुनिया से प्यार मिला वहीं सिख पंत के इतिहास को दर्शाती इस फिल्म की स्टार कास्ट को अमरिसर के गुर्दवारा बाबा फूला सिंग बुर्च में बाबा बुड़ा धल के चौध में प्रमुख जत्यदार बाबा सिंग अ विडिया से बाचित के दौरान बताया कि इस फिल्म के माध्यम से उन्होंने सिख इतियास और उस समय पर प्रकाश डालने की कोशिश की है जिसे जनता ने खूब प्यार दिया और इसका असर उनकी निजी जिन्दगी पर भी पढ़ा है उन्होंने कहा कि बाबा जी की तरफ से जो प्यार और सन्मान मिला है इससे उन्हें इस तरहें के और प्रोजेक्ट करने का सहस मिलता है अमरी सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट गुरु सभ किरपा कर नजमे ना ने जड़ी मस्ताने फिल्म है बहुत ही वदिया टंग देना ले ना ने अर ते आसनु जड़ा दरसाउना कीता है जिते ना दी समुची टीम ते उत्ते ही साड़े बाबा परम जी संग नेंग संग ते बाबा जड़ा गुर शेर संजी नें सब्सक्राइब !! राज्य में नियाय और कानून की विवस्था बिगड़ती जा रही है जिसके चलते सुनाम के पट्याला रोट पर बने नेशनल ढबे पर देरात दर्जन भर गुंडा तत्वों ने खतरनाक अंदाच में हमला कर दिया यह हमला ढबा माले की गैर हाजरी में हुआ हमलावरों ने ढबे में बुरी तरह से तोड़ फोड कर वरकरों पर जानलिवा हमला किया जिसकारन दो ढबा करमचारी घायल हो गए जिने उपचार है तो सिवल अस्पताल में भरती करवाया गया है यह ढबा एक फैमिली रेस्टो की सुनाम चकिंग की डूटी पर थे उन्होंने वारदात को अंजाम देने वाले गुंडा तत्वों का दलेरी से पीछा किया लेकिन शहर की गलियों का फाइदा उठाते हुए हमलावर भागने में सफल हो गए जबकि भागते हुए हमलावरों में से एक को मोटरिसाइकल और म अपना अफ्रादा फोन आया के अपने टापे देवी दासवारा मुंडे कोट मार करें ने मैं उसे टैम नाल दीना लागया आईटे चाहूंग तो पीसेर खड़े नाली मेरे को पीसेर आगे असी आके खड़ी है पीसेर ते उस बाद नाल दीना सदार इंस्पेट ताप जि पीसेर तो जाके गई उना दस्याभी ओंडे फेर अलका रहा मार के तिन्न मुंडे संगर वाये कला रहा तको ओ फेर चलेगे इंस्पेट सावने पिछे गड़ी लाइए उना थे फिर जाके उन्हाने अपना जिते कड़ा केला गुर्द बारा उत्थे अगर ने फड़े जा कुट मार कर एक मेरे असी दो मिनमे मुक्रेश है तुद्धा भी काम कर दें ओपती के तो जी है अप अग्या से खुड़े बंदे लह पिछे ले गए पिछे में काम कर रहे से उद्धर मेरे मेरे भी खुटने लगए है तो चलाना लगए है आप दोद्द मोके दे गये हैं वह दोबरा फिर हमला करने नहीं इतनल उत्व इा तो गड़ी तो मारे आता हूं नहीं अपने उसी कि उस्तों अभाद ला ला ली कड़ी लाके अगे साधे को बड़ी गड़ी उसी और सब्सक्राइब कर लिए उन्हें टैक्सी यूनियन की और से अपनी घाडियां लगाकर प्रशासन से अपील की गई आप्स लोटते समय वे कोई और सवारी बढ़ा कर वे अपना खर्च निकाल लेते हैं इससे सवारी को भी लगजरी बस के दामों पर गारी की सुविदा मिल जाती है और उनके घर का खर्च भी चल जाता है लेकिन अब मोगा के कुछ टैक्सी ड्राइवर उन्हें ये करने से र तरफ वाली गाड़ी वे नहीं चलने देंगे उन्हें का कि इतनी पेमेंट तो कोई सवारी नहीं देगी और उनका काम बिलकुल खत्म हो जाएगा इसलिए उन्होंने प्रशासन से अपील की है कि उनका ये मामला पहल के अधार पर हल किया जाए ताकि किसी का कोई नुकसान न टेक्स पार के चल दियां पास गाओ तो अलाकते आख गलना रहे गिया हरे एक श्टेट सी टेक्स पार के जो गाइड लैंड साड़ी जरे साड़े मताव का मताव का सी जो सी गाइड लेना सुनिगा मां कोई भी बंदा किसी जगातों रजास्टमेंट सवारी दी तो अड़ सब्सक्राइब दूसरा बंदा कोई किसे नूँ का टेवाद जमें मर्जी जा सदा कोई टेंशन परसासंतों तो असी एही मांग कर देयां असी कनौन जो गाइड लेना है गियां जिनने का सनू मिलें जिनने जो कैसी के असी लिए आगे सारदे पेश कारते हैं ठीका जी असी परसासंतों यह मांग कर देयां ओगाइड लेना मताव का बिए साधा नर्पाक मालवेदा साधा फैंसला होना चाहिए जमें मेरे राने दासी दितावा टैक्सी विद्ने वन वे टैक्सी का मसला वा वन वे टैक्सी दस-बाराँ साल ना तो चल रही या एक विए अज़ी न अंडोग्रेडियान तिप बढ़्डा सर्मायधार दावका साधी ट्रेड नूँ खान लागया उन्ना को ले परमट सी असी ओस्टेम थोड़े बहुत जिन्ने जोगे सी पट्रेस्ट कीती फेर ओधा जदो हलना होया ता फेर असी अपने तन देनू डवदा देके वन वे ट से शुरू किते मोगे अड़े कुछ वीर साथे दे तराज दाउंदेने भी रेट काट करके चाल देने असी उन्ना ना हमेशा पहला भी अज भी गेने या बैठके गल करनूं यह मसले दाहल करनूं हमेशा रेडियां सस्पी साफ दे द्रखास जित्ती सी द्रकास मार्कों के सावन को यह उन्ना ने सानु कुछ गाइडलाइना मंगी यह उन्ना नों परवाइड भी किती यह नहीं ठीक है जी अकॉर्डिंग टू गॉवर्मेंट गाइडलाइन असी रूल्स परमाट टैक्स फेटरनस अप्टू डेट टैक्सियां असी प्रशाशन ते को चोटी जी अब अंत में हल्चल की गतिविधियों पर एक नजर फिर से मोगा में कॉंग्रिसी ब्लॉक प्रधान और मौजूदा नंबरदार के अग्यात लोगों ने गोली मारकर की हत्या गैंक्स्टर अर्श डला ने लिए जिम्मेदारी स्पेशल टास्क फोर्स फिरोस्पूर रेंच ने तीन नशा तसकरों को किया काबू तीन किलो पांच सो ग्राम हैरोईन एक एलेक्ट्रोनिक तराजू और एक कार की बरामत फगवाड़ा में देरात अग्यात व्यक्तियों ने गोली मारकर की एक व्यक्ति की हत्या पुलिस जांच में चुटी इसके साथ ही अब तक कीकति विधियास माप्त होती है और तासा चौनकारी के लिए देखते रहे हल चल झाल